नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका बढेरा प्रोडक्ट के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं चाय बिजनेस के बारे में कि आप चाय पत्ती का बिजनेस जो है किस प्रकार से मिनिमम इन्वेस्टमेंट में अच्छे तरीके से शुरू कर सकते हैं या फिर क्या-क्या ऐसे तरीके हैं जिनके द्वारा आप अपना चाय का काम शुरू कर सकते हैं। दोस्तों किसी भी प्रोडक्ट को बनाना थोड़ा सा आसान होता है या फिर उसकी पैकिंग करना या मैन्युफैक्चरिंग करना थोड़ा आसान होता है क्योंकि उसमें इन्वेस्टमेंट का ही नीड होता है। बट किसी भी चीज़ को बेचना बहुत ही कठिन हो जाता है, ये अपने बस में नहीं है क्योंकि किसी भी चीज़ में को बनाना बनाने का मतलब है उसमें इन्वेस्टमेंट चाहिए, तो पैसा आप अरेंज कर सकते हो पर कस्टमर का अरेंजमेंट आप नहीं कर सकते हो। तो प्रोडक्ट की क्वालिटी ही कस्टमर को अट्रैक्ट करती है, उसी हिसाब से आपका माल सेल होता है। तो इसी हिसाब से मैं आपको यहाँ पर गाइड करना चाहता हूँ, कुछ बताना चाहता हूँ चाय पत्ती के बिजनेस के बारे में। जो इसमें सबसे बड़ी बात है, एक तो है टेस्ट और दूसरा है आपका सेलिंग। ठीक है, अगर आपसे टेस्ट बैठ गया तो आपका सेलिंग हो जाएगा, अगर टेस्ट में नहीं बैठा, आपसे लोग टारगेट नहीं हुए कि कौन से लोगों को मेरी चाय पसंद है कौन से लोगों को नहीं है, तो आपका माल बिकने वाला नहीं है। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि ये हमने खुद फेस किया हुआ है और ऑलरेडी हमारे पास चाय का काम है, हम खुद चाय पैकेजिंग का काम करते हैं, इसलिए मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ। ठीक है, अब मेथड्स के ऊपर आ जाते हैं, क्या-क्या ऐसे तरीके हैं जिनसे आप अपना काम शुरू कर सकते हैं चाय पत्ती का। तो सबसे पहला मेथड आ जाता है आपका कि किसी भी कंपनी, अच्छी कंपनी की चाय पत्ती लेकर या एजेंसी लेकर, उसकी डीलरशिप लेकर आप डायरेक्ट मार्केट में उतरे और सेल करके देखिए कि इसमें क्या-क्या प्रॉब्लम्स आती है, कहाँ पर हम डिफ़ॉल्ट हो रहे हैं, क्या प्रॉब्लम इसमें आ रही है, क्योंकि जो आप काम शुरू करोगे उसमें भी इसी प्रकार की प्रॉब्लम्स यहाँ पर आने वाली है। तो फर्स्ट प्रायोरिटी ये है कि आप किसी भी कंपनी की एजेंसी लेकर के और अपना चाय पत्ती का काम शुरू करें कुछ टाइम के लिए, जैसे छः महीने बारह महीने, जहाँ तक आपको जमता है वहाँ तक। अगर आपको फिर बाद में लगता है कि हमारा सिस्टम अच्छा है, हम सेल कर पाएंगे, तो आप आगे बढ़ सकते हैं। दूसरा मेथड क्या है कि आप खुली चाय पत्ती ले और अपने पैकेजिंग में पैक करके उसको सेल कर दे। ठीक है, अब दूसरे मेथड में भी दो तरीके के मेथड हो सकते हैं। फर्स्ट तो ये है कि आप मिनिमम इन्वेस्टमेंट में करें। अब मिनिमम इन्वेस्टमेंट में कैसे करें कि आप जो पाउच बना रहे हैं वो सस्ते वाले पाउच बना लीजिए, जैसे कि ट्रांसपेरेंट पाउच आते हैं, उस प्रकार के पाउच आप यूज कर सकते हैं पैकेजिंग के लिए, या फिर आप जार वगैरह यूज कर सकते हैं, जार पर स्टिकर लगा करके इस प्रकार की सेलिंग आप कर सकते हैं, जिसमें आपका मिनिमम इन्वेस्टमेंट रहेगा। मिनिमम कितना, लगभग 10 से बीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट आपका रहेगा। माल कहाँ से ख़रीदना है आपको, जहाँ पर आप रहते हैं उसी सिटी से माल ख़रीदना है, या फिर जैसे स्टार्ट आपको करना है तो हम आपको गाइड कर देंगे। स्टार्टिंग में कुछ माल हम आपको प्रोवाइड भी कर देंगे, एक बैग दो बैग, तो वो आप हमसे भी ले सकते हैं रेंज वाइज। ठीक है, तो स्टार्टिंग में ये मेथड भी अच्छा रहेगा जो दूसरे नंबर का मेथड है। अगर आप अपने हिसाब से चलना चाहते हैं, किसी की एजेंसी आपको नहीं मिल रही है, तो आप अपने ब्रांड का स्टिकर बनवा के भी काम शुरू कर सकते हैं। जैसे मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, हमने यहाँ पर इस प्रकार के पाउच बनाए हुए हैं, जैसे कि छोटा वाला पाउच है दस रुपये में बिक्री में, इस पर स्टिकर लगाया हुआ है और इस प्रकार का ट्रांसपेरेंट पाउच पाउच है जिसको मैंने सील किया हुआ है। दूसरा पाउच है जैसे कि ये 100 ग्राम में इस प्रकार का स्टिकर इस पर लगा हुआ है और इस प्रकार से चाय इसकी पैक की हुई है। इसमें आसानी से चाय को भी देखा जा सकता है कि किस प्रकार की चाय पत्ती इसमें पैक्ड है। दोस्तों स्टार्टिंग में जो पाउच चलते हैं आपके मिनिमम साइज वाले पाउच चलते हैं, छोटे छोटी कैपेसिटी वाले पाउच चलते हैं, बड़ा पाउच कोई भी बाई नहीं करता है। ठीक है, ये बहुत ही अच्छा मेथड है शुरुआत करने का एजेंसी के बाद। अगर आपको एजेंसी नहीं मिल रही है तो इस प्रकार का काम कर सकते हैं। लेबल बनवाना है आपको, स्टिकर बनवाना है और जार बाई करने हैं, ठीक है, एम्प्टी जार, जार लेने हैं और ट्रांसपेरेंट पाउच लेने, उन पर स्टिकर लगा के आप अपना काम शुरू कर सकते हैं। इसके लिए लगभग आपको ट्वेंटी थाउजेंड में के इन्वेस्टमेंट की मिनिमम ज़रूरत रहेगी। छोटे-छोटे इन्वेस्टमेंट होते हैं, पाँच हज़ार का कांटा, दो हज़ार का कांटा है, ठीक है, वेट मशीन मतलब एक हज़ार के पाउच आप ला रहे हैं, माल लाएंगे दस एक हज़ार का, तो इस प्रकार से लगभग बीस हज़ार रुपये आपका खर्च होने वाला है। अब इसका जो थर्ड पार्ट है, मतलब थर्ड मेथड है, इसी का दूसरा पार्ट, तो इसमें हम बात करने वाले हैं एक स्टैंडर्ड बिजनेस के बारे में, जिसमें बहुत ही अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट लग जाता है, बट इसमें गारंटी नहीं है कि आपने अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट किया है तो आपका काम अच्छा खासा ही चलने वाला है। ठीक है, अगर आप रिस्क ले सकते हैं, आपके पास इन्वेस्टमेंट है, तो ये थर्ड वाला मेथड अपनाइए, जिसमें आप अपनी ब्रांडिंग करके और अपना काम शुरू कर सकते हैं। ब्रांडिंग करने के लिए आपको सबसे पहले एफ एस एस ए आई का लाइसेंस लेना होगा। हालांकि तीनों ही कैटेगरी में आपको लाइसेंस मैंडेटरी है, तो आपको लेना चाहिए, तीनों में लेना पड़ेगा। इसमें तो आपको लेना ही पड़ेगा सबसे पहले, तभी आपका पाउच बन पाएगा। तो मैं इसका स्टैंडर्ड ब्रांडिंग करने के लिए भी आपको मैं यहाँ पर हमारा पाउच दिखा देता हूँ। ये हमारा पाउच है, स्टैंडर्ड पाउच है, ठीक है। इस प्रकार का पाउच अगर आप बनाना चाहते हैं तो इसके लिए थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट ज़्यादा होता है। इसकी एक साइज़, जैसे कि 250 ग्राम साइज़ है, इस साइज़ को बनाने के लिए लगभग आपका एक लाख से सवा लाख रुपए लगने वाला है। जैसे आप 100 ग्राम की साइज़ बनाना चाहते हैं तो उसमें भी इतना ही इन्वेस्टमेंट आपको लगने वाला है। अगर आप पाँच साइजेस बनाते हैं, फाइव साइजेस बनाते हैं, तो लगभग पाँच से छः लाख रुपए आपके इसमें इन्वेस्टमेंट होगा। अगर आप इतने पाउच बनाते हैं, इतने साइज बनाते हैं, तो आपको पैकिंग मशीन भी बड़ी लेनी होगी, जिसका इन्वेस्टमेंट है डेढ़ से दो लाख रुपए। तो ठीक है, छः लाख तो ये और डेढ़ से दो लाख वो, तो लगभग आठ लाख रुपए आपका इन्वेस्टमेंट यहाँ पर हो जाता है। अब आपको माल लेना है तो माल भी अगर आप स्टैंडर्ड पाउच में पैक कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा ज़्यादा ही लेना होगा, तो लगभग एक दो लाख में आपको माल लेना होगा। बाकी कुछ सर्टिफिकेशंस, जो वेट मशीन है, एक कुछ बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर होती है छोटी मोटी, तो ये सब करके आपका आठ लाख होता है और कुछ दो लाख और मान लीजिए, ठीक है, और दो लाख का माल, तो लगभग पंद्रह लाख में आपका ये एक ईजी वे में चाय पत्ती का बिजनेस स्टार्ट हो जाएगा। तो लगभग इतना आप अमाउंट लेके चलिए जब जाके आप फुली फ्लेस के साथ मार्केट में उतर सकते हैं। देन उसके बाद आपको कुछ लोग भी लगाने पड़ेंगे, मार्केटिंग के लिए बंदा भी चाहिए, मार्केट भी करना पड़ेगा, तो लगभग आई थिंक उसमें पंद्रह लाख में सब कुछ ये आ जा सकता है, आ जाता है, ठीक है। इसको आप मिनिमम भी कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि पंद्रह लाख ही लगने वाला है, लगभग आप आठ से दस लाख में भी ये सारा काम कर सकते हैं। आपको इसमें कटिंग करनी पड़ेगी, कहीं ना कहीं आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, ठीक है। तो दोस्तों ये हमारा छोटा सा वीडियो था जिसमें हमने आपको एक चाय पत्ती के बिजनेस के बारे में बताया है कि किस प्रकार से आप चाय पत्ती का बिजनेस शुरू कर सकते हैं और किस वे में आपको कितना इन्वेस्टमेंट यहाँ पर लगने वाला है, ये सब चीज़ें मैंने आपको बताई। अगर आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, लोगों में शेयर कीजिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। जल्दी मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए रहिए सेफ एंड टेक केयर।